Hello guys, myself Mithilesh Kumar, founder of Education Ji online education portal. आपको हमारे चैनल पे लगातार medical के रिलेटेड रिव्यूज़ मिल रहे हैं, mbbs कॉलेज के रिगार्डिंग रिव्यूज़ मिले जा रहे हैं और आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और आप लोग हमारे एक्सपर्ट से क्वेरी भी कर रहे हैं कि इस लोकेशन के कॉलेज के बारे में बताइए, इस लोकेशन के कॉलेज के बारे में बताइए। तो आज हम लोग बात करेंगे Geetanjali Medical College Udaipur के बारे में। हाँ, ये राजस्थान का एक बहुत अच्छा medical कॉलेज है। हाँ, पहले मैं बोल देता हूँ, बहुत अच्छा medical कॉलेज है Geetanjali Medical कॉलेज, जिसका उदयपुर में बहुत अच्छा नाम है। राजस्थान के एरिया में ये बहुत डिमांडिंग कॉलेज में से नाम आता है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Fee Structure कितना पे करना पड़ेगा, एडमिशन प्रोसीजर क्या होगा, कट ऑफ्स क्या होते हैं और क्या क्लिनिकल स्टेट्स है, कॉलेज का इंटरनल बातों को भी चर्चा इस वीडियो में हम लोग करेंगे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं Geetanjali Medical कॉलेज के बारे में कि ये 2008 का कॉलेज है। हाँ, 2008 का कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज है। इसका जो एडमिशन प्रोसीजर होता है ये राजस्थान के स्टेट काउंसलिंग के थ्रू होता है। अगर इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए आपको तो राजस्थान का जो स्टेट काउंसलिंग है उसमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। राजस्थान एक ओपन स्टेट है, किसी भी स्टेट के स्टूडेंट राजस्थान में एडमिशन ले सकते हैं मैनेजमेंट कोटा के फीस पे। तो ये हो गया एडमिशन प्रोसीजर। हाँ, और ये 25 एकड़ का कैंपस है, ये वेबसाइट आप देख सकते हो यहाँ पे। और Rajasthan university of health science Jaipur से ये अफिलेटेड कॉलेज हो गया। हाँ, और ये एमसीआई अप्रूव्ड तो है ही, कोई दिक्कत नहीं है। ये 750 ये सीट्स है, total seats है जितने स्टूडेंट इसमें स्टडी कर रहे हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है कि आपको 50% होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में, और नीट में एक स्कोर तो अच्छा खासा होना ही चाहिए, वो हम लोग आगे देखेंगे। बात कर ले इसमें कोर्सेज का, तो mbbs के 250 सीट्स है, 250 सीट है, ये बहुत ज़्यादा होता है। हाँ, और ये तो टोटल कोर्स हो जाएगा, वो हो जाएगा साढ़े पाँच साल का। हाँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसमें एमडी एमएस का भी सीट है, उसका भी हम डिस्कशन बाद में करेंगे, इसका भी बहुत ज़्यादा डिमांड आता है। अगर बात कर ले फैसिलिटीज़ का, तो इसमें तो लेबोरेटरी सारे लैब्स अवेलेबल हैं ही, health centre, transportation facilities, library, सारे जिन जिन hostels, computer lab, lecture halls, auditorium, cafeteria, sports campus, ये सारे चीज़ें हैं, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़, ये सारे फैसिलिटीज़ तो अवेलेबल हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब आते हैं Fee Structure का। देखो यहाँ पे दो तरह का फीस होता है, एक होता है स्टेट कोटा, जो वहां के बच्चे होते हैं उनको लगेगा 19 लाख रुपीस पर ईयर, ये हो गया only tuition fees. Hostel fees की बात कर ले तो लगभग डेढ़ से दो लाख रुपया पर ईयर हॉस्टल आप रख सकते हो। यही मैनेजमेंट कोटा फीस है 26 लाख पर ईयर। यस, ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है, ये सिर्फ ट्यूशन फीस है, हॉस्टल अलग में।
बट यहाँ पे अगर हम बात कर ले मैनेजमेंट कोटा के तो एक करोड़ तीस लाख तक चला जाता है मैनेजमेंट कोटा, और यहाँ पे बैंक गारंटी जैसे भी चीज़ें अवेलेबल है। आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं कि क्या नेगोशिएशन पॉसिबल है इस मैनेजमेंट कोटा के सीट में, कितना पॉसिबल है। आप हमारे एक्सपर्ट से बात सक-, कर सकते हैं और ये भी जान सकते हैं दिए गए नंबर पे कि क्या बैंक गारंटी का कोई ऑप्शन, अदर ऑप्शन है कि कैसे किया जा सकता है। आप हमारे एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं। ये रहा आपको फीस स्ट्रक्चर और इसमें कितना नेगोशिएशन हो सकता है ये आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। अगर देखें अदर स्टेट के स्टूडेंट को तो लगभग 300 मार्क्स अगर है तो आपका एडमिशन इस कॉलेज में पॉसिबल है on the basis of merit. ये अदर स्टेट के स्टूडेंट की बात कर रहे हैं। हाँ, और वैसे स्टूडेंट जो 300 से कम भी नंबर है तो आप हमारे एक्सपर्ट से बात करें कि क्या पॉसिबिलिटीज बन सकती है। अगर चांसेस होंगे तो आप हमारे एक्सपर्ट से गाइडलाइंस भी ले सकते हैं। हम अब देख लेंगे इसमें क्लिनिकल स्टेट्स के बारे में। हाँ, क्लिनिकल स्टेट्स में देखेंगे तो लगभग में 1210 बेडेड हॉस्पिटल है इसके। 1200 अच्छा बेडेड हॉस्पिटल होता है, जिसमें सारे आप यहाँ पे देख सकते हो फैसिलिटीज अवेलेबल है। क्लिनिकल स्टेट्स यहाँ का अच्छा है, पेशेंट फ्लो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और स्टूडेंट कैंपस लाइफ की बात कर ले तो कोई दिक्कत नहीं होगा। आप चाहे किसी भी स्टेट के स्टूडेंट है, यहाँ पे आपको रहने खाने पीने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अब रैंकिंग की बात कर ले तो N A B H medical college and hospital in Rajasthan, N A B L से आप इसके पास अप्रूवल है। ये फर्स्ट medical कॉलेज है Geetanjali Medical कॉलेज जो एन ए बी एच और एन ए बी एल से अप्रूव्ड है। ये राजस्थान का पहला medical कॉलेज है, तो इसीलिए इसका रे-, मैंने पहले ही बोल दिया है कि ये बहुत ही अच्छा है। हाँ, best मल्टी स्पेशलिटीज हॉस्पिटल यहाँ पे है और medical institute of the year इसको अवार्ड किया गया है। ये सब अप्रूवल्स है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर यहाँ, अ, हॉस्पिटल फैसिलिटीज और लेबोरेटरी की बात करें तो ओपीडी, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ओपीडी, आईपीडी यहाँ क्या सीट है, ये बहुत ही अच्छा है। एम्बुलेंस फैसिलिटीज है, इमरजेंसी 24 आवर है, क्रिटिकल केयर है, आईसीयू है, डायग्नोस्टिक्स है, डायलिसिस है, यहाँ पे ब्लड बैंक है, फार्मेसी है, ये सारे फैसिलिटीज यहाँ हॉस्पिटल्स में अवेलेबल है। ये होंगे तभी तो आप प्रैक्टिकल्स करेंगे अच्छे से, तो इन चीज़ों पे जरूर ध्यान करें। कॉलेज सिलेक्शन से पहला लोगों का एम होता है कॉलेज में एडमिशन हो जाना, एडमिशन तो हो ही जाएगा। आप ये देखो कि जो कॉलेज आप दे रहे हो पैसे वो उस लायक उतना है कि नहीं है, ये ज़रूर देखना है। बहुत सारे लोग सिर्फ एडमिशन पे ध्यान देते हैं। पेशेंट फ्लो भी बहुत ज़्यादा है, लगभग 2000 के रेंज में, 2500 के रेंज में इसमें पेशेंट फ्लो डेली के आते हैं, इसीलिए ये अच्छा कंसिडर किया जाता है। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में आप सारे वहाँ के इवेंट्स अलग-अलग होते हैं, उसमें पार्टिसिपेट आप कर सकते हो। अगर बात कर ले ओवरऑल मेरा ओपिनियन पूछोगे तो क्या इस कॉलेज में जाना चाहिए? हाँ, बजट तो हाई है, अगर आपका बजट ठीक है, अगर नेगोशिएशन में आपके बजट में ये कॉलेज मिल रहा है तो इस कॉलेज को जरूर प्रीफर करें।
बिकॉज ये ओल्ड कॉलेज है, सेटल्ड कॉलेज है और इसका डिमांड भी अच्छे हैं। अगर आप राजस्थान, पंजाब, हरियाणा इन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ये तो जनरली लोग लेते ही हैं। अगर आप अदर स्टेट से भी बिलोंग करते हैं तो आप जरूर एडमिशन में सोचें, अगर आपके बजट में फिट हो रहा है तो। यही मेरा सजेशन है, इस कॉलेज में कोई इशूज टाइप नहीं है। होप सो के वीडियोज अच्छे लग रहे हैं। अगर आपको किसी भी कॉलेज के बारे में जानना है तो कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उसके बारे में पूरे, पूरे डिटेल के साथ आपको लेके आएंगे और हमारे दिए गए नंबर पे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं किसी भी कॉलेज में एडमिशन गाइडेंस, काउंसलिंग गाइडेंस की क्या करना पड़ेगा। Bye, take care, see you again.